Friends, welcome to my YouTube channel IYS platform. आज के इस video में हम बात करने वाले हैं gramsamaj एवं विकास के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको आने वाले किसी भी video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। फर्स्ट क्वेश्चन है, वित्त आयोग से संबंधित कार्य किस अनुभाग द्वारा संपादित किया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं अनुभाग दो, अनुभाग सात, अनुभाग पाँच, अनुभाग चौदह। तो जल्दी से आप इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है अनुभाग पाँच। अनुभाग पाँच द्वारा और भी बहुत सारे कार्य किए जाते हैं, जैसे कि राजस्व अनुभाग पाँच प्रदेश में नए मंडल या जनपद या फिर तहसील के सृजन से संबंधित सभी मामले देखता है। इसके अलावा मंडल, जिला, तहसील इन सब के भवन के निर्माण हेतु भूमि का अर्जन जो है वो भी राजस्व अनुभाग पाँच के द्वारा किया जाता है। और कब्जे की जो भूमि होती है उसको हटाने का कार्य भी अनुभाग पाँच द्वारा ही किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेखपाल खतौनी में परिवर्तन किस रंग से करता है? आपके ऑप्शन है लाल, पीला, नीला या फिर काला। तो जल्दी से आप इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए लाल। लेखपाल खतौनी में परिवर्तन, किसी भी प्रकार का परिवर्तन जो है वो लाल रंग की स्याही से करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमि की पैमाइश का कार्य कौन सा विभाग करता है? आपके ऑप्शंस हैं भू प्रबंधन विभाग, चकबंदी विभाग, प्रशासनिक विभाग या राजस्व विभाग। तो आप जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी राजस्व विभाग। राजस्व विभाग जो है उसे पांच शाखाओं में विभाजित किया गया है। पहला राजस्व परिषद, दूसरा चकबंदी विभाग, तीसरा राज्य आपदा प्रबंधन विभाग, फोर्थ निदेशक भूमि अध्याप्ति उत्तर प्रदेश और फाइव है जिला गजेटियर। इन सब में राजस्व परिषद जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट विभाग है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, खसरा में कितने खाने होते हैं? आपके ऑप्शन है अट्ठारह, बीस, पंद्रह या बाईस। ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है एंड I hope आप सबको इसका आंसर पता होगा, तो आप जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी ट्वेंटी टू। खसरा में बाईस खाने होते हैं। खसरा जो है वो एक कृषि संबंधी कानूनी दस्तावेज होता है। खसरा, खसरे में हर खेत, उसके क्षेत्रफल, उसके मालिक और उस पर काम करने वाले कृषक का नाम, मिट्टी का प्रकार, किस प्रकार की मिट्टी है, उस पर कौन से वृक्ष उगाए जाते हैं, कौन सी फसल उगाई जाती है, इन सब चीज़ों का विवरण होता है। और खसरा जो है वो हर साल नई यानी कि नवीनीकृत की जाती है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्व परिषद में कितने न्यायिक सदस्य होते हैं? आपके ऑप्शन है पाँच, सात, चार या फिर दस। ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है और आप सभी को इसका आंसर पता होगा, तो आप जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी सात। राजस्व परिषद में सात न्यायिक सदस्य होते हैं। राजस्व परिषद के बारे में थोड़ा सा और जानते हैं। राजस्व परिषद जो है वो राजस्व विभाग का सबसे महत्वपूर्ण विभाग है और इसका जो मुख्यालय है वो इलाहाबाद में है। राजस्व परिषद में एक अध्यक्ष होता है, दो प्रशासनिक सदस्य होते हैं और सात न्यायिक सदस्य होते हैं। राजस्व परिषद के जो निर्णय हैं वो राजस्व न्यायालय, राजस्व के जितने भी न्यायालय होते हैं उन सब के लिए मान्य मान्य बाध्यकारी होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग भूमि मापन में नहीं किया जाता है? आपके ऑप्शन है जरीब, कंपास, थियोडोलाइट और बैरोमीटर। तो आप जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी बैरोमीटर। बैरोमीटर जो है वो वायुदाब नापने का यंत्र है। इसका उपयोग वायुदाब नापने के लिए किया जाता है, ना कि भूमि नापन में। जरीब, जरीब क्या होती है? जरीब एक प्रकार की चैन होती है जिसका उपयोग भूमि को नापने के लिए किया जाता है। ये कई प्रकार की होती है, जैसे कि घंटर जरीब, रिवेन्यू जरीब, इंजीनियर जरीब, मीटर जरीब। इन सब की लंबाई अलग-अलग होती हैं। वो मैं आपको जब नेक्स्ट क्वेश्चन उनसे रिलेटेड आएगा तब बताऊंगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, खसरा एवं खतौनी कौन तैयार करता है? आपके ऑप्शन है चकबंदी आयुक्त, लेखपाल, कानूनगो या फिर तहसीलदार। तो ये काफ़ी आसान क्वेश्चन है, आपको इसका आंसर पता होगा, तो जल्दी से आप इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी लेखपाल। खसरा के बारे में मैंने आपको अभी बताया था कि ये एक कृषि संबंधी कानूनी दस्तावेज होता है और इसमें ज़मीन के क्षेत्रफल, उसके मालिक का नाम और उस पर कौन सी फसल उगाई जा रही है, वहाँ की मिट्टी का क्या प्रकार है, कितने वहाँ पर वृक्ष लगे हैं, इन सब चीज़ों का विवरण होता है। बात करते हैं खतौनी की। तो खतौनी, हमारा जो भू राजस्व अधिनियम है उसमें खतौनी शब्द का कहीं भी प्रयोग नहीं किया गया है। खतौनी की जगह वार्षिक रजिस्ट्रार शब्द का प्रयोग किया जाता है। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपसे पूछा जा सकता है कि भू राजस्व अधिनियम में खतौनी की जगह किस शब्द का प्रयोग किया गया है। तो आपका आंसर होगा वार्षिक रजिस्ट्रार। खतौनी जो है वो छः साल में एक बार तैयार की जाती है और इसमें जो है वो तेरह खाने होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रामदान तथा भूदान संबंधी कार्य किस अनुभाग द्वारा कराए जाते हैं? ऑप्शंस हैं अनुभाग चौदह, अनुभाग छः, अनुभाग आठ, अनुभाग दो। तो आप जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए अनुभाग चौदह। अनुभाग चौदह द्वारा और भी कुछ कार्य किए जाते हैं, जैसे कि डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट 1939, 1962, 1965 और 1972, इनके संचालन का कार्य जो है वो भी राजस्व अनुभाग चौदह द्वारा कराया जाता है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश भूलेख प्रशिक्षण संस्थान हरदोई, इससे संबंधित जितने भी कार्य होते हैं वो भी अनुभाग चौदह द्वारा ही कराए जाते हैं। और रिकॉर्ड मैनुअल का पुनर्निरीक्षण का कार्य भी अनुभाग चौदह द्वारा ही कराया जाता है। ये जितने भी अनुभाग हैं और इनसे संबंधित जितने भी कार्य हैं वो सभी आपके लिए इम्पोर्टेंट हैं, उनसे किसी से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आपको वो सभी अच्छे से पढ़ने हैं और याद कर लेने हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गजेटियर विभाग का मुख्यालय स्थित है। आपके ऑप्शन है कानपुर, दिल्ली, लखनऊ या प्रयागराज। काफ़ी इजी क्वेश्चन है बट इम्पॉर्टेंट है। आप जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, लखनऊ। गजेटियर विभाग का मुख्यालय जवाहर भवन लखनऊ में स्थित है। तो अगर एग्जाम में आपको जवाहर भवन लिखा मिल जाए तो कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि इसका मुख्यालय जवाहर भवन लखनऊ में स्थित है। गजेटियर विभाग की जो स्थापना है वो 1957 में की गई थी। गजेटियर जो है वो राष्ट्र की संपत्ति है और गजेटियर जो हैं वो इंग्लिश में तैयार किए जाते हैं। अब तक टोटल 54 जिले के गजेटियर तैयार किए जा चुके हैं। केवल कुछ ही ऐसे ज़िले हैं जिनके गजेटियर हिंदी में प्रकाशित हुए हैं और वो सभी ज़िले और उनके नाम आपके लिए इम्पोर्टेंट हैं क्योंकि उनसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। उन ज़िलों के नाम हैं मेरठ, गाज़ियाबाद, ललितपुर, कानपुर देहात और फिरोजाबाद। ये कुछ ज़िले हैं जिनके गजेटियर हिंदी में प्रकाशित हो हो चुके हैं। आपसे इनसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि निम्न में से किस ज़िले का गजेटियर जो है हिंदी में प्रकाशित हुआ है, तो आपको इन सभी ज़िलों के नाम याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पटवारी शब्द का सर्वप्रथम प्रारंभ किसने किया था? आपके ऑप्शन है अकबर, बाबर, महाराणा प्रताप या फिर शेरशाह सूरी। ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है और इसका आंसर लगभग सभी को पता होगा, तो आप जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी, शेरशाह सूरी। पटवारी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग शेरशाह सूरी द्वारा किया गया था। शेरशाह सूरी सूर वंश का संस्थापक था और ये बाब हुमायूं हुमायूं के समकालीन था। शेरशाह सूरी ने ग्रांट ट्रंक रोड का निर्माण कराया था और शेरशाह सूरी का मकबरा सासाराम बिहार में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंजीनियर जरीब की लंबाई कितनी होती है? आपके ऑप्शन है पचास फीट, सौ फीट, पचहत्तर फीट या फिर डेढ़ सौ फीट। तो आप जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option B, hundred feet. Engineer जरीब की लंबाई सौ फीट होती है और इसमें सौ कड़ियाँ होती हैं। जरीब इसके अलावा भी कई टाइप्स की होती हैं, जैसे कि घंटर जरीब, रिवेन्यू जरीब, मीटर जरीब।
गंडर जरीब जो होती है वो चौंसठ फीट लंबी होती है और रिवेन्यू जरीब जो होती है वो लगभग तैंतीस फीट लंबी होती है और उसमें सोलह कड़ियाँ होती हैं। एक और जरीब होती है शाहजरानी जरीब, उसकी लंबाई कितनी होती है वो आप हमें कमेंट में बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में जोत चकबंदी अधिनियम कब बना? आपके ऑप्शन है 1950, ऑप्शन बी उन्नीस सौ इक्यावन, ऑप्शन सी उन्नीस सौ तिरपन, ऑप्शन डी उन्नीस सौ पचपन। तो आप जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी उन्नीस सौ तिरपन। 1947 में देश आज़ाद होने के बाद भूमि सुधार से संबंधित बहुत सारे कार्य किए गए, जैसे कि जमींदारी उन्मूलन, काश्तकारी सुधार। तो उन्हीं में से एक था, एक के अंतर्गत उत्तर प्रदेश में जो चकबंदी अधिनियम बना जो कि 1953 में बना। अगर आपसे पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश में जो चकबंदी अधिनियम कब से लागू हुआ, तो आपका आंसर होगा 1954, क्योंकि ये पारित जो है वो 1953 में हुआ था, लेकिन लागू 1954 से हुआ था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूदान आंदोलन कार्यक्रम सर्वप्रथम किस प्रदेश से प्रारंभ किया गया? आपके ऑप्शन है option A Andhra Pradesh, B Uttar Pradesh, C Madhya Pradesh और डी तेलंगाना। तो जल्दी से आप इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी तेलंगाना। भूदान आंदोलन विनोबा भावे द्वारा प्रारंभ किया गया था। विनोबा भावे ने 1951 में तेलंगाना के पोचमपल्ली गांव से ये आंदोलन प्रारंभ किया गया था। इस आंदोलन में जो बड़े किसान थे, जिनके पास बहुत ज़्यादा ज़मीन थी, उन्होंने स्व इच्छा से अपनी भूमि दान में की थी उन किसानों के लिए जिनके पास ज़मीन नहीं थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमि का उपयोग किए जाने के एवज में किसानों से वसूल किया जाने वाला टैक्स कौन सा है? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए आयकर, ऑप्शन बी भूमि कर, सी विक्रय कर और डी लगान। तो आप जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर बताइए।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी लगान। आपने लगान मूवी देखी होगी, उसमें ब्रिटिश सरकार जो थी वो किसानों से ज़मीन उपयोग करने के बदले में लगान लेती थी। ये वही लगान है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा टोडरमल भूलेख प्रशिक्षण एवं सर्वेक्षण संस्थान स्थित है। आपके ऑप्शन है A Lucknow, B Varanasi, C Hardoi, D Sultanpur. तो आप जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी हरदोई। अगर आपने video ध्यान से सुनी है तो मैंने इसका आंसर आपको पहले भी बताया था। राजा टोडरमल भूलेख प्रशिक्षण एवं सर्वेक्षण संस्थान, इससे संबंधित कार्य अनुभाग चौदह द्वारा किए जाते हैं। Thanks for watching video. अगर आपको video अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको video से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट में मैसेज कर सकते हैं। Thank you.